नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं Railway NTPC एग्जाम 2020-21 के ऑल 125 बारे में पूछे गए टोटल जो 10 साइंस के न्यूमेरिकल के सवाल है, बहुत कम सवाल जो न्यूमेरिकल से संबंधित यहाँ पर एनटीपीसी एग्जाम में पूछे गए थे और जो भी सवाल पूछे गए वो काफ़ी ईजी सवाल है। बाकी 2018 में जो रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम हुआ था, लगभग प्रत्येक शिफ्ट में न्यूमेरिकल के बहुत सारे सवाल आए थे और टफ सवाल भी पूछे गए थे। यदि आप ग्रुप डी 2018 के न्यूमेरिकल जानना चाहते हो, क्योंकि जो आपके आने वाले ग्रुप डी एग्जाम में काफ़ी फायदेमंद होने वाले हैं, तो उसके लिए यूट्यूब पर ऑलरेडी वीडियो मेरा डाला हुआ, आप सर्च कर सकते हो साइंस न्यूमेरिकल आगे Top Trending GK लगा देना, वहाँ पर आपको न्यूमेरिकल के सवाल मिल जाएंगे। बाकी जो एनटीपीसी एग्जाम में जो 10 साइंस के न्यूमेरिकल के सवाल पूछे गए हैं, देख लेते हैं कौन से सवाल है और इनका क्या सॉल्यूशन होने वाला है। ये सभी इंपॉर्टेंट सवाल देखें। उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो, अपनी तैयारी को परखने के लिए, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ाने के लिए या कम समय में ज़्यादा सवाल अटेम्प्ट करने के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा जरूरी है। प्रैक्टिस के लिए टेक्स्ट बुक बेहतर इसलिए है क्योंकि यहाँ पर आप अनलिमिटेड मॉक टेस्ट सारे एग्जाम्स के एक साथ लगा सकते हो। मतलब आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो, साथ साथ कोई कैंडिडेट है वो रेलवे की भी कर रहा है, बैंकिंग की भी कर रहा है, या फिर आपकी किसी स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हो, तो सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट यहाँ पर एक ही पास के अंतर्गत मिल रहे हैं और अनलिमिटेड मॉक टेस्ट है। इसमें अलग अलग वैलिडिटी है, जैसे कि एक वर्ष की वैलिडिटी में अनलिमिटेड मॉक टेस्ट, दो वर्ष की वैलिडिटी में, और इसमें भी यदि आप टी टी जी के कूपन कोड यूज़ करते हो तो आपको एक्स्ट्रा चालीस रुपये का और डिस्काउंट मिलने वाला है। सेम जो एग्जाम में आपको डैशबोर्ड और इंटरफेस देखने को मिलता है, उसी प्रकार से यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो सारे एग्जाम एनटीपीसी के हैं, बैंकिंग के हैं, इसके अतिरिक्त जो एसएससी के हैं, जितने भी स्टेट लेवल गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं। तो ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से आप ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं एनटीपीसी एग्जाम में पूछे गए साइंस के न्यूमेरिकल में। पहला सवाल देखिएगा, यदि लेंस की फोकस दूरी है पच्चीस सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता क्या होगी। बहुत ईजी सवाल है। थोड़ा सा यहाँ पर ट्रिक ये है कि ये जो आपको दे रखी यूनिट पच्चीस सेंटीमीटर है और जो लेंस की क्षमता है वो ऐसा यूनिट में आंसर दे रखा था। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है। तो इसको भी आपको सेंटीमीटर को भी ऐसा यूनिट में बदलना होगा। जो दूरी की ऐसा यूनिट है वो क्या है, मीटर हो जाएगी। देखिए सबसे पहले तो लेंस की क्षमता है वो किस में, इसका फॉर्मूला क्या रहता है, तो लेंस की क्षमता जो P है वो एक बटा एफ हो जाएगा, फोकस दूरी के व्युत्क्रमानुपाती, ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा। और इसमें आपको ध्यान क्या रखा रखना है, जब भी इस प्रकार से सवाल आ जाए सबसे पहले यूनिट देखना है, क्या यूनिट मीटर में है या फिर सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर में तो इसको मीटर में कन्वर्ट कर दीजिएगा। पच्चीस सेंटीमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो आप सौ से भाग देंगे तो कहेंगे पच्चीस सौ का भाग चार बार, तो एक बटा चार मीटर हो जाएंगे। अब देखिए आपको पूछा क्या है, लेंस की क्षमता, तो P बराबर वन बटा एफ होता है और F के स्थान पर आपके क्या आ गया यहाँ पर, फोकस दूरी पच्चीस सेंटीमीटर, मीटर में बदलना बदला तो एक बटा चार मीटर, तो एक बटा चार करेंगे, ये चार उल्टा हो जाएगा, तो P बराबर चार डी यानी चार डायोप्टर हो जाएगा इसका आंसर। देखिएगा अगला सवाल, एक बटा चार ओम के चार प्रतिरोध को जोड़ने पर कुल कितना तुल्य प्रतिरोध मिलने वाला है? ये कौन सी सीरीज में आप जोड़ रहे हो? देखिए यदि आप श्रेणी में सीरीज में जोड़ रहे हो या पैरेलल में, तो श्रेणी क्रम में और समानांतर क्रम में दोनों ही केस में अलग अलग आंसर आने वाला है। तो एक बटा चार ओम के यहाँ पर चार प्रतिरोध हैं। यदि आप श्रेणी क्रम में जोड़ते हो तो डायरेक्ट इनको ऐड ही करना है, जो भी आपको रेजिस्टेंस प्रतिरोध दे रखा है, जैसे कि यहाँ पर एक बटा चार ओम, ये आर बराबर क्या दे रखा है, एक बटा चार ओम दे रखा है। तो श्रेणी क्रम में एक बटा चार ओम को आपको ऐड करना है। कितने हैं, चार प्रतिरोध है, तो इसको चार बार आप ऐड कर देंगे तो श्रेणी क्रम में आपका तुल्य प्रतिरोध यहाँ पर आ जाएगा। इनको आप एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, ये ऐड करेंगे तो चार बटा चार यानी एक हो जाएगा। ये आर की वैल्यू आ गई एक, यानी जो प्रतिरोध है श्रेणी क्रम में वो एक हो गया। समानांतर क्रम में क्या होता है, उल्टा होता है, जो भी आपको प्रतिरोध दिया रहता है उसका एक बटा कर दीजिएगा। तो समानांतर क्रम में यहाँ पर क्या हो जाएगा प्रतिरोध, तो एक बटा आर बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to, जो भी एन तक आपको दे रखे एक बटा आर एन होता है। तो इसमें आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक बटा चार ओम है, ये आर वन के स्थान पर रख देंगे तो एक बटा एक बटा चार हो जाएगा। इसी प्रकार सभी में चार संयमी प्रतिरोध है और इसको उल्टा करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, चार प्लस चार प्लस चार बार चार ऐड करना है और ये हो जाएंगे सोलह। लेकिन आपको याद रखना है सोलह किसकी वैल्यू है, प्रतिरोध की नहीं है, एक बटा आर की वैल्यू सोलह है, आपको ज्ञात करनी है इस आर की, तो इसके लिए आप उल्टा कर देंगे एक बटा सोलह। यहाँ पर भी थोड़ी सी ध्यान में रखना है। और ये हो गया आपके तुल्य प्रतिरोध श्रेणी क्रम में और समानांतर क्रम में। श्रेणी क्रम में डायरेक्ट ऐड करना होता है, जैसे कि मान लेते हैं कि आपको तीन प्रतिरोध दिए हैं, एक दो ओम का, तीन ओम, तीन ओम का, चार ओम का, तो श्रेणी क्रम में आप क्या करेंगे, डायरेक्टली इसको ऐड कर देंगे, जो भी होगा आपके तीन दो पाँच और चार नौ हो जाएगा, नौ ओम तुल्य प्रतिरोध। इसी को समानांतर क्रम में आप एक बटा दो प्लस एक बटा तीन प्लस एक बटा चार कर देंगे। तो ये कंसेप्ट तो आपके कवर हो गया है। अगला सवाल देखिएगा, एक किलोग्राम कार्बन गर्म करने में कितनी मात्रा कार्बन डाइऑक्साइड की उत्सर्जित होगी? तो एक किलोग्राम कार्बन को गर्म कर रहे हैं तो सी ओ टू कार्बन को गर्म कर रहे हैं, ऑक्सीजन से रिएक्शन हो रही है, क्या बन रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है। तो यहाँ पर आपको पूछा है कि एक के जी कार्बन को गर्म करने पर कितनी मात्रा सी ओ टू की उत्सर्जित होगी। देखिए C plus O two C O two हो गया, तो कार्बन का क्या द्रव्यमान है, बारह है, ऑक्सीजन का क्या हो जाएगा सोलह, और दो यहाँ पर परमाणु है तो सोलह और दो करेंगे तो बत्तीस हो जाएगा। तो बारह प्लस बत्तीस कितने होते हैं, तो आप कहेंगे ये तो चौवालीस होते हैं। तो यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हो कि जो 12 किलोग्राम मान लेते हैं यूनिट यहाँ पर, क्योंकि ये ग्राम मानेंगे तो सेम ही आपके रहने वाला, तो 12 क्योंकि दोनों बराबर में है ना, तो 12 किलोग्राम यदि कार्बन को गर्म करते हैं तो यानी O2 से रिएक्शन होती है तो कितने किलोग्राम आपको CO2 मिलता है, तो आप कहेंगे 44 किलोग्राम। लेकिन सवाल में दे रखा है एक किलोग्राम कार्बन को गर्म करने पर, तो 12 केजी कार्बन गर्म करने पर 44 किलोग्राम CO2 produce होती है। इस प्रकार आप जो एक एक नियम लगाते हो तो एक केजी कार्बन गर्म करने पर कितनी होगी, चौवालीस बटा बारह करेंगे ना, सिंपल है, बारह केजी में चौवालीस हो रही तो एक केजी में चौवालीस बटा बारह यानी तीन पॉइंट छियासठ के जी कार्बन बन रही है एक के जी में। ये आपको एक के जी का ही पूछा गया है।
देखिएगा अगला सवाल, समानांतर क्रम में संयोजित प्रतिरोध का समतुल्य प्रतिरोध आर क्या होगा, जिसमें तीन ओम, छः ओम, नौ ओम के तीन प्रतिरोध हैं। तो ये सिंपली जो समानांतर क्रम है तो आपका एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to, ये अभी ऊपर बताया ही है, तो ये हो जाएगा एक बटा तीन प्लस एक बटा छः प्लस एक बटा नौ हो जाएगा इनका तुल्य प्रतिरोध। इनको एलसीएम लेकर आप सॉल्व कर सकते हो। अगला सवाल देखिएगा, यदि द्रव्यमान है वो चौदह किलोग्राम, वेग दो मीटर पर सेकेंड है, तो इसका संवेग क्या होगा। संवेग का फॉर्मूला इसके लिए आपको पता होना चाहिए। बिल्कुल सूत्र जो फॉर्मूले हैं उन पर आधारित डायरेक्टली सवाल पूछे गए एनटीपीसी एग्जाम में, सवाल को घुमाया नहीं गया है। ग्रुप डी में थोड़े टफ पूछे गए थे दो हज़ार अठारह में, तो ग्रुप डी के आप जरूर जो सवाल देख लेना दो हज़ार अठारह के हैं, उनके लिए वीडियो भी अवेलेबल है जो आप सर्च कर सकते हो। यदि द्रव्यमान है वो चौदह किलोग्राम है, वेग दो मीटर पर सेकेंड है, तो संवेग संवेग क्या होता है, पी बराबर द्रव्यमान गुणा वेग ही तो होता है, संहति गुणा वेग संवेग। तो पी बराबर हो जाएगा द्रव्यमान चौदह। देखिए या आपको ध्यान में क्या रखना, जो भी यूनिट है एसआई में सेम यूनिट होनी चाहिए, तो ये सभी एसआई में है, तो एम आपके चौदह और वी जो वेग है दो हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पी बराबर चौदह और दो अट्ठाईस, और किलोग्राम द्रव्यमान का और वेग का मीटर पर सेकेंड, ये फॉर्मूला हो गया। अगला सवाल देखिएगा, एक बीस किलोग्राम द्रव्यमान के पिंड को दो सेकंड में पाँच मीटर पर सेकंड से दस मीटर पर सेकंड त्वरित किया जाता है, तो उस पर लगा बल और पाँच सेकंड बाद उसका वेग जो अंतिम वेग है वो क्या होने वाला है। तो ये बिल्कुल एक इजी सवाल और पूछ लिया गया है कि बीस किलोग्राम द्रव्यमान का पिंड, तो सबसे पहले क्या दे रखा है, एम बराबर आपको दे रखा है बीस किलोग्राम, और इसको दो सेकंड में पाँच मीटर पर सेकंड से दस मीटर पर सेकंड त्वरित किया जाता है। ठीक है, तो टी यहाँ पर दो सेकंड में आप त्वरित कर रहे हो, त्वरण यहाँ पर ज्ञात कर सकते हो। त्वरण होता है क्या, वेग में परिवर्तन की दर, वेग कितना चेंज हो रहा है, तो वेग यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच से दस हो रहा है, इसका मतलब परिवर्तन कितना हो गया, दस माइनस पाँच हो गया, तो परिवर्तन आप कहेंगे पाँच का हो गया। परिवर्तन की दर ये कितने समय में हुआ है, तो दो में हुआ, तो ये आपका त्वरण हो जाएगा पाँच बटा दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये तो त्वरण आ गया और द्रव्यमान आपको दे रखा था बीस किलोग्राम है। अब बल, आप बल क्या होता है, एफ बराबर एम ही तो होता है, एम यहाँ पर दे रखा है आपको बीस और ये देखिए यूनिट तो सेम है सभी में, बिल्कुल ऐसा यूनिट है बीस, त्वरण यहाँ पर पाँच बटा दो आ गया, तो ये कितना दस बार चला जाएगा, दस और पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास। अब देखिए सवाल में हो सकता है जो ऑप्शन दे रखे हैं इस सभी ऑप्शन में पचास दे रखा हो, किसी में पचास न्यूटन हो, पचास किलोग्राम हो, तो ध्यान में रखना है बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, तो पचास न्यूटन यहाँ पर हो जाएगा। और सेकंड यहाँ पर सवाल क्या पूछा गया है कि पाँच सेकंड बाद उसका अंतिम वेग क्या होगा, तो इसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए, जो गति के समीकरण है तीनों, तो v बराबर u प्लस ए टी जो गति का प्रथम समीकरण है, v क्या है यहाँ पर अंतिम वेग है, u प्रारंभिक वेग है, a त्वरण t समय है। तो अंतिम वेग आपको ज्ञात करना है। प्रारंभिक वेग कितना है, पाँच मीटर पर सेकंड से दस मीटर हो रहा है, तो प्रारंभिक पाँच मीटर पर सेकंड है। त्वरण यहाँ पर अभी निकल के आया था पाँच बटा दो और टाइम कितना है पाँच सेकंड बाद, तो इसको पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये v अंतिम वेग कितना आ जाएगा, तो ये हो जाएगा पाँच प्लस पच्चीस बटा दो। V बराबर हो गया पच्चीस में दो का भाग देंगे यानी पच्चीस का आधा कितना होता है, साढ़े बारह होता है। अब साढ़े बारह प्लस पाँच यानी साढ़े सत्रह, सत्रह पॉइंट पाँच है, ये इसका आंसर हो गया। तो वेग को किस में डिनोट करते हैं, इसका यूनिट है मीटर पर सेकेंड है, सत्रह पॉइंट पाँच मीटर पर सेकेंड, बल आ गया था पचास न्यूटन।
अगला सवाल देखिएगा, माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में कन्वर्ट करना है। तो डिग्री सेंटीग्रेड को सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए आप क्या करते हो, दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह है उसमें ऐड कर दीजिएगा। जो भी आपको डिग्री सेंटीग्रेड में वैल्यू दे रखी है उसके साथ दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह आपको जोड़ देना है। यहाँ पर कौन सी वैल्यू दे रखी है सेंटीग्रेड में, तो माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह है, इसमें प्लस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह ऐड करेंगे तो ये क्या जीरो हो जाएगा, माइनस प्लस तो जीरो केल्विन हो गया। कोई भी वैल्यू दे रखी, मान लो आपको दे रखा है एक डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलना, तो आप क्या करेंगे, सिंपली दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह ऐड कर देंगे तो दो सौ चौहत्तर पॉइंट पंद्रह हो जाएगा। तो डिग्री सेंटीग्रेड को केल्विन में बदलने के लिए प्लस करते हैं, केल्विन को डिग्री सेंटीग्रेड में कन्वर्ट करने के लिए माइनस दो सौ तिहत्तर पॉइंट पंद्रह करते हैं। बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है जो सेल्सियस और फॉरेनहाइट में आपस में रूपांतरण किया जाता है, तो ये भी फॉर्मूला बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर यहाँ से एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। एनटीपीसी में अब की बार नहीं आया है केल्विन, ये ईजी सवाल पूछा गया है। ये थोड़ा सा और फॉर्मूला आपको याद रखना है, एफ माइनस बत्तीस बट्टा नौ बराबर सी बट्टा पाँच हो जाएगा। इसमें जो भी आपको एक तो वैल्यू दे रखी होती है, जैसे कि सेंटीग्रेड में दी रहेगी या फिर फॉरेनहाइट में दी रहेगी, उसको आपको कन्वर्ट करना। जैसे कि सेंटीग्रेड में आपको दे रखी है कि जीरो सेंटीग्रेड को फॉरेनहाइट में कन्वर्ट करेंगे तो आप सी के स्थान पर क्या रखेंगे, जीरो वैल्यू रखेंगे। फिर आपको इसमें कर सकते हो क्रॉस मल्टीप्लाई, तो जीरो और नौ का गुणा जीरो ही हो जाएगा और एफ माइनस बत्तीस को आप पाँच से गुणा करेंगे तो ये कितना जीरो आ जाएगा बराबर में, क्योंकि और एफ माइनस बत्तीस बराबर कितना हो गया, पाँच का भाग देंगे ये भी जीरो हो जाएगा, तो एफ बराबर कितना हो गया, बत्तीस हो गया। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में जो फॉरेनहाइट है वो कितना हो जाता है, बत्तीस हो जाता है। इसी प्रकार कोई भी वैल्यू दे रखी होती है, मान लेते हैं कि सेंटीग्रेड के स्थान पर जीरो न और दस हो तो उस प्रकार आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके इजीली कर सकते हो। देखिएगा अगला सवाल, यहाँ पर जो कंप्यूटर का भी रिलेट करके पूछा गया है, आपके पास एक पॉइंट अठहत्तर जी बी का पेन ड्राइव है और कंप्यूटर में डाटा ट्रांसफ़र करने की स्पीड है दो मेगाबाइट पर सेकेंड, तो पूरा डाटा ट्रांसफ़र करने में कितना आपको समय लगने वाला है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले तो कि दो मेगाबाइट पर सेकेंड यानी दो मेगाबाइट ट्रांसफ़र करने में कितना लग रहा है, एक सेकेंड का समय लग रहा है। ठीक है, आपको ट्रांसफ़र करना कितना है, एक पॉइंट अठहत्तर जी बी, लेकिन यहाँ पर क्या है यूनिट मेगाबाइट, तो सबसे पहले जी बी को एम बी में कन्वर्ट कर दीजिएगा। एक जी बी में एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं, यहाँ पर एक पॉइंट अठहत्तर जी बी है तो इसको एक हज़ार चौबीस से गुणा करेंगे तो ये एम बी में आ जाएगा, तो जो कि आ रहा है एक हज़ार आठ सौ बाईस पॉइंट बहत्तर एम बी। तो दो एम बी को का जो ट्रांसफ़र करने में एक सेकंड का समय लग रहा है, तो एक एमबी को ट्रांसफ़र करने में कितना लगेगा, आधा सेकंड का एक बटा दो कर देंगे। आपको ट्रांसफ़र करना कितना है, एक एक हज़ार आठ सौ बाईस एम बी जो यहाँ से निकल के आया जी बी को अपन ने एम बी में कन्वर्ट किया है। तो इसके लिए आप एक बटा दो को किससे गुणा करेंगे, एक एम बी को ट्रांसफ़र करने में आधा सेकंड लग रहा है और जितने एम बी चाहिए उसको गुणा कर दीजिएगा, तो एक हज़ार आठ सौ बाईस पॉइंट बहत्तर एम बी को ट्रांसफ़र करना है तो इसको गुणा करेंगे तो इसका आधा कितना हो जाएगा एक हज़ार आठ सौ बाईस का, तो ये नौ सौ ग्यारह छत्तीस सेकंड का समय लगेगा। यदि ऑप्शन में मिनट दे रखा है तो इसको आप मिनट में कन्वर्ट कर सकते हो, साठ का भाग दे दीजिएगा, पंद्रह पॉइंट उन्नीस मिनट का समय। अगला सवाल, यदि पानी का आपको आणविक द्रव्यमान ज्ञात करना है, पानी यानी एच टू ओ इसका फॉर्मूला हो जाएगा, तो हाइड्रोजन का द्रव्यमान कितना होता है, एक होता है, लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन कितने परमाणु, दो है, तो दो से गुणा कर दीजिएगा। प्लस में आपको क्या करना है, ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन का सोलह होता है, तो दो प्लस सोलह यानी अट्ठारह ग्राम पर मोल इसका आणविक द्रव्यमान हो जाएगा। और यहाँ पर एक ये सवाल है कि न्यूटन के सेकंड गति का नियम का समीकरण क्या है, तो समीकरण आपको पता होना चाहिए। न्यूटन का सेकंड गति का नियम है F बराबर एम ए, ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा। ये नियम क्या कहता है कि जो संवेग में, वस्तु के संवेग में परिवर्तन की दर उस पर लगाई गई बल के समानुपाती होती है। संवेग में परिवर्तन की दर, संवेग क्या होता है, पी जो एम वी द्रव्यमान गुणा वेग ही तो होता है, उसमें परिवर्तन की दर यानी भाग टी ये इक्वल होती है उस पर लगाए गए बल के बराबर एफ होता है। अब यहाँ से आप इजीली कर सकते हो, वी बटा टी क्या होता है, वेग बटा समय क्या है, वेग बटा समय हो जाएगा आपके त्वरण, तो m त्वरण को a हो जाएगा बराबर f, यानी F बराबर m ए, ये सेकंड नियम समीकरण हो जाएगा न्यूटन की गति का। गति के समीकरण में आपके बात करें v बराबर u प्लस ए टी है, s बराबर ये सेकंड समीकरण है, वो नियम का पूछा गया था ऊपर, v बराबर u प्लस ए टी, s बराबर u t plus half A t square, two A s बराबर v square minus u square, ये तीसरा है, ये सेकंड है, ये प्रथम समीकरण है। अब ग्रुप डी एग्जाम जब 2018 हुआ था उसमें इन समीकरण से रिलेट करके सवाल इस प्रकार पूछे गए थे कि गति का प्रथम समीकरण क्या दर्शाता है, ठीक है। तो वेग समय के बीच का संबंध है, v बराबर u प्लस ए टी जो प्रथम समीकरण है ये वेग और समय के बीच का संबंध दर्शाता है। सेकंड बराबर जो s बराबर u t plus half A t square है ये स्थिति तथा समय के मध्य संबंध, और तीसरा है स्थिति तथा वेग के मध्य जो टू ए एस बराबर v square minus u square है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब अंतिम सवाल देखिए लीजिएगा, एक फॉर्मूला पूछा था, लेंस का फॉर्मूला क्या है, लेंस सूत्र क्या है, तो लेंस सूत्र है एक बटा एफ जो फोकस दूरी है, एक बटा वी माइनस एक बटा यू हो जाएगा। अब वी और यू क्या है, वी तो आपके हो जाएगा प्रतिबिंब की दूरी, जो प्रतिबिंब बन रहा है उनकी दूरी क्या है यहाँ से ध्रुव से, और जो आपका यू है वो बिंब ऑब्जेक्ट जो रखा हुआ है उसकी क्या डिस्टेंस है, वो यहाँ पर ये फॉर्मूला एक बटा एफ बराबर एक बटा वी माइनस एक बटा यू हो जाएगा। दर्पण सूत्र आपको पूछ रहे तो एक बटा एफ बराबर आपको क्या करना है, एक बटा वी माइनस के स्थान पर दर्पण में प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोई भी इन सभी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हो, और जो भी कैंडिडेट चैनल पर न्यू है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और स्टडी ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसी किसी नए टॉपिक के साथ। वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।